हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन चैप्टर से लिया गया है। तो इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आपकी कोई क्वेरी है या आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन है, so that A one, A two, dot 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 A N form an A P where A N is defined as below. तो ये कह रहे हैं यहाँ पर ये जो ए वन, ए टू और ए एन है ये ए पी फॉर्म कर रहा है, इस बात को दिखाओ। तो ए पी तब बनता है जब डी की वैल्यू सेम होती है, ठीक है। ए पी तब बनता है जब डी की वैल्यू सेम होती है। अब यहाँ पर हमें अलग से फार्मूला दे दिया गया है, जैसे question number first A N is equal to three plus four N, ये फर्स्ट क्वेश्चन के लिए है। सेकंड क्वेश्चन के लिए जो फार्मूला है वो A N is equal to nine minus five N, ये दूसरा फार्मूला है, तो इससे दूसरा क्वेश्चन सॉल्व होगा। इतना करने के बाद में आगे हमें बताना है also find the sum of the first fifteen terms in each case. देखो सबसे पहले तो हमें बताना है कि ये एपी बना रहा है कि नहीं, यानी कि एपी की वैल्यू को हमें रिप्रेजेंट करना है ऐसे दोनों के केस में, और फिर दोनों के केस में एस फिफ्टीन फाइंड करना है। एस फिफ्टीन का मतलब होता है कि sum where N is equal to fifteen, हमें सम फाइंड करना है जहां पर एन क्या है, फिफ्टीन है। तो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। मैं यहाँ पे क्वेश्चन को मिटा देता हूँ, आपकी बुक में ऑलरेडी होगा, जिनके पास नहीं होगा वो क्वेश्चन को राइट कर लें या स्क्रीनशॉट ले लें। फिर हम फर्स्ट क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे। अब जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है A N is equal to three plus four N. देखो आप सोचते होगे कि इस क्वेश्चन को कैसे करना, बहुत ही टफ होगा। नहीं, बिल्कुल बहुत ही इजी है, आपको कुछ नहीं करना है। जो एन होता है उसकी अलग-अलग वैल्यू रख दीजिए, एक बार वन टू थ्री ऐसे अलग-अलग वैल्यूज आप रखते जाइए। तो जैसे ही आप एन की अलग-अलग वैल्यूज रखते जाओगे तो आपको ऐसे मिलता जाएगा A one, A two, A three, ऐसे अलग-अलग मिलता जाएगा आपको, ठीक है। तो बस इसके बाद हमारा एपी बन जाएगा। तो सबसे पहले जब वन रखेंगे तब क्या होगा, solution at n is equal to one. देखो जब हम एन की वैल्यू वन रखेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा a n solution At n is equal to one, तो जब देखो वन रखेंगे तो ये हो जाएगा ए वन और यहाँ पर हो जाएगा थ्री प्लस फोर। देखो यहाँ पर एन है तो यहाँ पर वन रख देंगे, यानी उस पूरे इक्वेशन में जहां जहां एन है वहां वहां वन रखना है आपको। तो होगा क्या, देखो ये हो जाएगा फोर वन जा फोर और ये थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस फोर कितना हो जाएगा सेवन। तो ए वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए वन की वैल्यू आ जाएगी सेवन। ठीक, इसी प्रकार से हम फाइंड करेंगे ए टू पर, तो at n is equal to two, A two is equal to three plus four into two. देखो यहाँ पर एन है तो यहाँ पर टू रख देंगे तो क्या होगा आगे देखो थ्री तो ऐसे ही रहेगा, फोर टू जा एट हो जाएगा। ठीक, तो एट प्लस थ्री कितना हो जाएगा eleven, A two is equal to eleven, A two की वैल्यू कितनी आ गई इलेवन। इसी प्रकार से हम ए थ्री फाइंड करेंगे, at n is equal to three, A three is equal to three plus four into three, तो फोर थ्री जा कितना होता है ट्वेल्व, तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री प्लस ट्वेल्व, कितना हो जाएगा थ्री प्लस ट्वेल्व, तो ऐड करने पर आ जाएगा A three is equal to fifteen, कितना आ जाएगा फिफ्टीन। अब देखो AP की अगर हम बात करें दस, AP में सबसे पहले हम फर्स्ट टर्म राइट करते हैं सेवन, सेकंड टर्म राइट करते हैं इलेवन और थर्ड टर्म राइट कर दिया हमने फिफ्टीन। ऐसे ही हमारे टर्म बढ़ते जाएंगे। अब हमारा जो दूसरा काम होता है वो होता है डी को फाइंड करना। क्या होता है डी को फाइंड करना? तो डी तो हम ऐसे ही फाइंड कर सकते हैं ना, सेवन में फोर ऐड कर दें इलेवन हो जाएगा, इलेवन में फोर ऐड कर दें फिफ्टीन हो जाएगा, तो यानी कि डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू फोर है। लेकिन फिर भी चलो फाइंड करते हैं यहाँ पे, ठीक है। Now for common difference d is equal to, देखो यहाँ पर कर देंगे इलेवन माइनस सेवन, तो ये आ जाएगा हमारे पास फोर। डी कितना आ गया, फोर आ गया। अब डी की वैल्यू भी हमें मिल गई, AP भी हमें मिल गया, AP बन रहा है। अब हम फाइंड करेंगे एस एन। क्या फाइंड करेंगे, S N, sum of fifteen term. क्या फाइंड करेंगे, सम ऑफ फिफ्टीन टर्म। तो आप पहले इतना राइट कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। अब देखो यहाँ तक हम लोगों ने फाइंड कर लिया था, AP फाइंड कर लिया था, डी की वैल्यू जो है फोर फाइंड कर लिया था। अब हम फाइंड करेंगे for sum of first fifteen term, तो देखो sum of first 15 term, sum का फार्मूला होता है S is equal to N by two, two into A plus N minus one into D, ठीक है, ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो सबसे पहले जो ये वाला हमारा फर्स्ट टर्म है यही हमारा ए होगा, ठीक है। तो जब सारा वैल्यू रखेंगे तो हो जाएगा एस, एन की वैल्यू है 15 क्योंकि हमें 15 टर्म का सम फाइंड करना है, तो 15 by two into two into A की वैल्यू है 7 प्लस 15 माइनस 1, डी की वैल्यू है हमारे पास 4, ठीक। अब इनको सॉल्व कर लेंगे, 15 बाई टू, टू सेवन जा फोर्टीन, देखो 15 माइनस 1 करेंगे 14 हो जाएगा और 14 फाइव जा 56, ठीक है। देखो आगे क्या होगा, 15 बाई टू, 14 प्लस 56 हमारे पास आ जाएगा 70, कितना आ जाएगा 70, इसको कट कर देंगे तो 35 आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, वन रिमेन हो जाएगा टेन, टू फाइव जा टेन। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे, किसको, 35 इंटू 15 को, तो देखो 15 का टेबल आता है, 15 फाइव जा 75, 7 कैरी, 15 थ्री जा 45, तो ये आ जाएगा 52। तो आंसर कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा 525। तो ये आ गया हमारा सम और यही हमारा क्या हो गया आंसर, क्या हो गया आंसर। तो देखो जो एपी आ गया वो ये आ गया और सम ये आ गया। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन है हमारे पास A N is equal to nine minus five N. यहाँ भी हम वही करेंगे, एन की वैल्यूज रखेंगे 1 2 3 4 ऐसे करके, और हमें नए नए टर्म मिलते रहेंगे। तो जैसे solution at N is equal to 1, अब देखो क्या रखेंगे यहाँ पर, तो ये हो जाएगा ए वन नाइन माइनस फाइव। अब ये सभी क्वेश्चन में है, 9 है 5 है, एन की वैल्यू हम 1 रख देंगे तो क्या हो जाएगा फाइव वन जा फाइव, तो इसको सॉल्व करेंगे तो देखो नाइन माइनस फाइव आ जाएगा और नाइन माइनस फाइव कितना आ जाएगा 4। तो ए वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए वन की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास 4, ठीक। इसी प्रकार से at N is equal to 2 ये हो जाएगा ए टू, तो nine minus five into nine minus five into two, तो फाइव टू जा कितना हो जाएगा 10, तो देखो ये हो जाएगा नाइन माइनस टेन। अब नंबर बड़ा है 10 का तो इसका साइन लेंगे माइनस और ये आ जाएगा माइनस वन, तो ए टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए टू की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। इसी प्रकार से at N is equal to 3 ये हो जाएगा A three nine minus five into three, तो फाइव थ्री जा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, तो देखो ये हो जाएगा नाइन माइनस फिफ्टीन। अब फिफ्टीन बड़ा है तो इसका साइन लेंगे माइनस, फिफ्टीन माइनस नाइन करेंगे तो आ जाएगा सिक्स, कितना आ जाएगा सिक्स। तो यहाँ पर ए थ्री की वैल्यू आ जाएगी सिक्स, वो भी माइनस सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से ए पी क्या बन गया हमारा दस, A P is equal to first term है हमारे पास फोर, सेकेंड टर्म है हमारे पास माइनस वन, थर्ड टर्म है हमारे पास माइनस सिक्स, और ये इस प्रकार से सीरीज चलती रहेगी। ये हमारा ए पी हो गया। अब यहाँ पर अगर हमें डी फाइंड करना हो तो डी होता है, देखो डी का फार्मूला होता है A two minus A one, बड़ा टर्म से छोटा टर्म। देखो डी इज इक्वल टू होता है A two minus A one, यानी कि succeeding term minus preceding term. तो यहाँ से जो पहला है ये हमारा हो जाएगा ए वन और ये हो जाएगा ए टू। यहाँ से डी की वैल्यू फाइंड करेंगे तो देखो पहले रखेंगे माइनस वन, फार्मूले में माइनस है तो माइनस रख देंगे, और ये फोर, तो minus minus sign same same है तो साइन तो माइनस ही आएगा, और फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव, तो डी की वैल्यू कितना आ जाएगा, डी के वैल्यू आ जाएगा माइनस फाइव, डी की वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस फाइव। अब आगे हम सम फाइंड करेंगे फर्स्ट फिफ्टीन टर्म का, तो वो देखो क्या होगा, for sum of first fifteen terms, for sum of first fifteen terms. देखो जो हमारा सम का फार्मूला होता है वो होता है S is equal to N by two under bracket two into A plus N minus one into D. ये हमारा क्या होता है सम का फार्मूला। अब यहाँ पर देखो जब वैल्यू रखेंगे तो एन तो हमारा देखो एन हमारा फिफ्टीन है नंबर ऑफ टर्म, तो fifteen by two into two into A, A की वैल्यू फोर है प्लस फिफ्टीन माइनस वन, डी की वैल्यू है माइनस फाइव, तो उसको एक दूसरे ब्रैकेट में रखेंगे। आगे क्या होगा वो देख लीजिए, ये हो गया fifteen by two, two four जा eight plus fifteen minus one fourteen, और ये आ जाएगा इंटू माइनस फाइव। अब देखो माइनस इंटू प्लस क्या आ जाएगा, माइनस इंटू प्लस यहाँ पर माइनस आ जाएगा, और फोर्टीन फाइव जा कितना हो जाएगा, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी हो जाएगा, कितना हो जाएगा सेवेंटी, ठीक। अब आगे ध्यान से देखना, देखो यहाँ पे राइट कर देंगे फिफ्टीन बाई टू, इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखो ये सेवेंटी है, माइनस में है एट, प्लस में है, नंबर सेवेंटी बड़ा है तो इसका साइन लेंगे माइनस, सेवेंटी माइनस एट करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी टू, कितना आ जाएगा सिक्सटी टू। अब देखो इसको कट कर देंगे, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, तो ये आ जाएगा fifteen into minus thirty one. Sign minus का आएगा, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, वन कैरी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, वन फोर्टी सिक्स। तो जो सम आ जाएगा आपका वो आ जाएगा minus four hundred sixty five. Sum of first fifteen term कितना आ जाएगा, माइनस फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव। तो देखो ये आपका AP हो गया और ये आपका सम हो गया, दोनों आंसर हमारा आ गया। तो आप चाहो तो इसे वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।